Hello and welcome to the studio members. Asian Paint को आज के दिन हम ट्रेड कर रहे हैं एंड ऑलरेडी हमने इसके अंदर अपनी पोजीशन बना रखी है 3074.25 पर। और मेरा ऐसा मानना है, मेरा व्यू है कि प्राइस एशियन पेंट का आज डाउनफॉल कर सकता है अपनी इन्हीं अप साइड की रेंजेस से, because these are resistance levels. Price up side की तरफ गया है एंड उसके बाद में अपनी रेंज के अंदर ही आकर के वापस ट्रेड करने लगा। अच्छा, जब हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं या फिर ट्रेड एग्जीक्यूट कर चुके होते हैं, क्या होता है, मान लीजिए हमने शॉर्ट किया, दो ही चीज़ें होंगी ना। अगर हमारा ट्रेड फेल होता है तो दो ही रीजन से होगा, या तो प्राइस आपका अप साइड की तरफ निकल जाएगा, आपने शॉर्ट किया प्राइस ऊपर चला गया, स्टॉप लॉस हिट हो गया। ज़रूरी नहीं है कि प्राइस हमेशा अप साइड की तरफ ही निकल जाए। एक पर्टिकुलर रेंज से आपने प्राइस को शॉर्ट किया एंड शॉर्ट करने के बाद में प्राइस ने आपका स्टॉप लॉस लिया और वो नीचे गिर गया, गया अभी भी वो नीचे ही है बट आपका स्टॉप लॉस लेकर के गया। अब जब ट्रेड खत्म हो जाता है तो हम लोग क्या सोचते हैं, कुछ एक पॉइंट्स हैं, लाइक पहला पॉइंट, या तो मेरा डायरेक्शन गलत था और अगर प्राइस स्टॉप लॉस ले करके नीचे गया है तो क्या होगा, या तो हमने स्टॉप लॉस सही नहीं लगाया था या फिर मेरी एंट्री सही नहीं हुई थी। कुल मिलाकर के हम अपनी एनालिसिस क्रिएट करने लगते हैं, या फिर हमने ऐसा किया है जबकि मैं ऐसा करना चाहिए। मन में ये साइकोलॉजी हमारे चलने लगती है। इस चीज़ को कैसे हम लोग बचा सकते हैं, इस चीज़ से कैसे निपट सकते हैं। देखिए, अब मान लीजिए कि किसी एक स्टॉक को हमें ट्रेड करना है तो हम ये कैसे प्रिडिक्शन कर सकते हैं या क्या किस तरह से हम एनालिसिस कर सकते हैं कि प्राइस की जो मूवमेंट है वो डाउन साइड की तरफ कंटिन्यू रह सकते हैं। एक सही एंट्री, एक सही स्टॉप लॉस, एक कैलकुलेटेड ट्रेड किस तरह से एग्जीक्यूट किया जाएगा। देखिए, इस एक छोटे से पॉइंट को, ये छोटा बट बहुत इंपॉर्टेंट है, और ये भी हम नहीं कह सकते कि छोटा पॉइंट है, एक्चुअली बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो आइए अपने आज के इस एशियन पेंट के लाइव ट्रेड के थ्रू हम ये समझने की कोशिश करते हैं कि कैसे हम लोग अपने इस एनालिसिस को आगे की तरफ बढ़ाएंगे। अब देखिए, जैसे एशियन पेंट है, एशियन पेंट से पहले कुछ एक फिगर्स में कुछ पॉइंट्स हम लोग समझ लेते हैं। अब मान लीजिए कि कोई एक कैंडल है हमारी, इस तरह की कैंडल है। इस कैंडल ने क्या इफेक्ट डाला है हमारे प्राइस के ऊपर कि अब देखिए, ये पिन बार बोलिए आप, हैमर बोलिए, कई तरह के नामों से इसको मार्केट में लोग डिनोट करते हैं। लेकिन इंपॉर्टेंट क्या है, नाम नहीं, इसका काम क्या है। हमें एक लेवल से इसने रिजेक्शन शो किया, कॉमन सी बात है ना, हाई ब्रेक करेगा प्राइस, अप साइड की तरफ निकल जाएगा, सभी लोग जानते हैं ना, सबको ये मालूम है, सभी लोग उसका यूज करते हैं। कोई मेरा तो मेथड है नहीं, ये क्लासिकल है, बहुत समय पहले से यूज हो रहा है और आने वाले समय में भी इसका यूज होता रहेगा। लेकिन इसका जस्ट अपोजिट क्या हो सकता है, सोचने की कोशिश कीजिए। अगर प्राइस मेरा यहां से अप साइड की तरफ निकल रहा है और कहां से ये सपोर्ट लेकर के आया, किस रेंज से, जिस रेंज से प्राइस के अंदर रिजेक्शन हुआ है उस रेंज से सपोर्ट मिला था यहां से।
बाइंग की गई, प्राइस मेरा अपसाइड की तरफ चला गया, मतलब यहाँ पर बायर्स हैं, बायर्स ने प्राइस को अपसाइड की तरफ उठाया। अपोजिट जैसे कि प्राइस मेरा अपनी रेंज को अपसाइड की तरफ ब्रेक करके ऊपर की तरफ निकल सकता है, वैसे ही जब बायर्स फेल होंगे, यहाँ पर बायर्स के स्टॉप लॉसेस हिट होंगे, तो क्या होगा कि प्राइस मेरा नीचे की दिशा में निकल सकता है। एक पॉइंट ऑफ व्यू। सेकंड, अगर प्राइस किसी एक रेंज से बाई होकर के अपसाइड की तरफ आया, मतलब कि कहीं ना कहीं एक सपोर्ट होगा, प्राइस जब अपने सपोर्ट्स को डाउन साइड की तरफ ब्रेक कर देगा, मतलब कि हमारी इस रिजेक्शन कैंडल के लोज जो होंगे वो ब्रेक होंगे, तो क्या हो सकता है इसके अंदर डाउन मूवमेंट आ सकते हैं। इस चीज़ को आप डेली टाइम फ्रेम पर, फाइव मिनट्स टाइम फ्रेम पर, किसी भी टाइम फ्रेम पर लगा करके देख लीजिएगा, बहुत अच्छा ये सिस्टम वर्क करता है। ये जितने वीडियो, जितनी भी हम एफर्ट करते हैं, जितनी मेहनत हम करते हैं, इसके पीछे का सिर्फ एक ही, सिर्फ और सिर्फ एक ही मोटिव है कि जब आप ट्रेड को एग्जीक्यूट करने जाओ, उसके अंदर के एनालिसिस करो, तो आपका पॉइंट ऑफ व्यू आपका अपना पॉइंट ऑफ व्यू हो। आप ट्रेड्स को एनालाइज करो, तरह तरह के इंडिकेटर्स लगा करके अपने ट्रेड्स को ज़्यादा कॉम्प्लिकेट नहीं कर देना होता है, because market is very simple. Complicate हम लोग करते हैं इसको, बहुत सिंपल चलती है मार्केट। इस एफर्ट से और इसी एक मोटिव से हम ये वीडियोस आपके साथ शेयर करते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो उसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा, चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक्स। अभी आगे की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। अब ये मेरे कुछ सपोर्ट पॉइंट्स हैं। प्राइस जब अपने इस रेंज के नीचे ट्रेड करने लगे, टकराना दूसरी बात है, और वॉल्यूम्स के साथ, मतलब जब प्राइस हमारा हमारी रेंज पर जाए और इसके अंदर वॉल्यूम्स आ जाए, इसका मतलब कि आज प्राइस के अंदर मूवमेंट्स थोड़े बहुत हो सकते हैं। और अगर डायरेक्शन हम एक तरह से देख पा रहे हैं कि ये एक रेजिस्टेंस की तरह वर्क कर रहा है, तो क्या हो सकता है, चांसेस आर वेरी हाई ना कि प्राइस मेरा डाउन साइड की तरफ फिर से फॉल हो सकता है। ये मेरा एक अपना व्यू है। तो कुल मिलाकर के एशियन पेंट के अंदर जो मेरा व्यू है कि डाउनफॉल इसके अंदर थोड़ी देर तक हम लोग देख सकते हैं एशियन पेंट में। अब अगर हम इसके अंदर डाउनफॉल देख सकते हैं, ये हमने किस टाइम फ्रेम पर हम अपनी एनालिसिस कर रहे हैं, हायर टाइम फ्रेम पर, and then lower time frame पर अब हमें इसके अंदर से कंफर्मेशन चाहिए। अब चलते हैं सीधे हम लोग एशियन पेंट के चार्ट पर। एशियन पेंट पर ये फाइव मिनट्स का चार्ट है। जितनी भी रेंजेस है ना सबको डिलीट करिए, फिलहाल एक ही रेंज है अपनी। आप डे टाइम फ्रेम पर आ जाओ। देखिए डे टाइम फ्रेम पर हो क्या रहा है, हम लोग कुछ नहीं करेंगे यहाँ पर, सिर्फ एक कैंडल को मार्क कर लेंगे, अपने इस रिजेक्शन कैंडल को। प्राइस ने क्या किया है, इस रेंज के नीचे जैसे ही प्राइस मेरा गिरता है, यहाँ देखिए गिर गया, और उसके बाद में अपने इस रेजिस्टेंस के नीचे, मतलब ये जो लाइन रेंज हमारी, जो लाइन हमारी है, ये मेरे लिए एक रेजिस्टेंस है। इस रेजिस्टेंस के नीचे मेरा प्राइस ट्रेड कर रहा है। ओके, डाउन अप डाउन, और अगेन प्राइस मेरा हमारी इस रेंज पर। हमने इसको इस दिन ट्रेड क्यों नहीं कर दिया, हमने इसको इस दिन ट्रेड क्यों नहीं कर दिया, हमने इसको इस दिन ट्रेड क्यों नहीं कर दिया, हम 3076 पर ही ट्रेड क्यों कर रहे हैं। इसके पीछे का रीज़न, इसके पीछे का लॉजिक, इसके पीछे का जो सेंस है वो यही है कि प्राइस आज मेरे लेवल पर है।
कभी भी हमें ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं कर देना है। जब मन हुआ ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया। हमेशा अपनी एक रेंज, अपने एक लेवल पर जाकर के ही प्राइस को हमें ट्रेड करना है। बैंक निफ्टी या निफ्टी वगैरह में क्या हो गया कि लोग लॉट्स वगैरह में जो अक्सर हम बोला करते हैं, लोग लॉट्स वगैरह में काम करते हैं, उनके लिए क्या चाहिए ना कि रोज़ एक ही स्क्रिप्ट में उनको ट्रेड एग्जीक्यूट करना है, रोज़ के रोज़ ट्रेड एग्जीक्यूट करना है। हो सकता है कि आपका कोई सेटअप हो वो डेली मार्केट फॉर्म कर या आप ट्रेड कर रहे हो, लेकिन जितना हमारा सेंस बन रहा है कि अगर आपको डेली एक ही स्टॉक में ट्रेड करना है या एक ही स्क्रिप्ट में आपको ट्रेड करना है तो रोज के रोज आपको सेटअप नहीं मिलेगा। जब आपका सेटअप पूरी तरह से मजबूत होगा तभी मैं ट्रेड एग्जीक्यूट करना। देखिए एशियन पेंट हमें आज के दिन मिला ना, लॉस करने से अच्छा है वेट कीजिए, लॉस करने से अच्छा है अपने सेटअप को बनने देने का मौका दीजिए। ट्रेड एग्जीक्यूट कर करके लॉस लेना कोई समझदारी नहीं है इसमें। वेट कीजिए, पेशेंस के साथ मार्केट को रीड करने की कोशिश कीजिए। धीरे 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 बहुत सारी चीज़ें मार्केट आपको सिखा देगी खुद ब खुद, कहीं जाने की जरूरत नहीं है। ये एक समझ में आया पॉइंट, फिगर्स हमने समझा दिया, charts पर आपने देख ही लिया कि सेम लेवल हमारे लिए एक तरह से रेजिस्टेंस का वर्क कर रहा है, रेजिस्टेंस की तरह रिएक्ट कर रहा है और आज प्राइस मेरी लेवल पर है। अब हम आते हैं सीधे फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पर। फाइव मिनट्स टाइम फ्रेम पर मार्केट क्या कर रही है, हमारी इस रेंज के ऊपर प्राइस गया और फर्स्ट कैंडल 920 की जो कैंडल है इसी रेंज से जो फर्स्ट कैंडल हमारी इस रेंज से टकराई उसी के अंदर इतना बड़ा रिजेक्शन, एंड रिजेक्शंस के बाद में जिस कैंडल ने मेरा रिजेक्शन दिखाया है उसके बाद देखिए मार्केट ने क्या किया है, सस्टेन नहीं हो पाई ये मार्केट और अगेन उसी एक रेंज से नीचे की तरफ गिर गया। वापस से आकर के ये नौ बीस की रेंज के अंदर ही ट्रेड करने लगा और उसके बाद से प्राइस फिर मेरे सीधे नीचे की दिशा तक जा रहा है। वॉल्यूम्स के कंफर्मेशन से यहाँ पर देखिए आप लीजिए कि प्राइस में हैवी volume आया था, बहुत बड़ा ये volume का ब्रेकआउट है। ये वाली जो हमारी कैंडल आई है उसके बाद से अब जा करके मतलब ट्वेंटी फोर्थ ऑफ मार्च के बाद से अब इतनी ज़्यादा volume हमारी एशियन पेंट के अंदर हमने देखी है, तो ठीक ठाक volume ही है। एंड इतनी ज़्यादा volume के साथ प्राइस मेरा हमारे रेजिस्टेंस लेवल से टकराया है एंड उसके बाद में डाउनफॉल इसके अंदर। ये सब जो रिजेक्शन आपको देखने को मिल रहे हैं कि प्राइस क्लोजिंग किया और डायरेक्ट इसके अंदर रिजेक्शन, अगेन रिजेक्शन, वापस प्राइस। हमारा व्यू क्या था, सेलिंग का व्यू हम इसके अंदर अपना लेकर के चल रहे हैं। ये प्राइस एक रिजेक्शन मतलब अपने रेजिस्टेंस पर है। रेजिस्टेंस का मतलब ये हो गया कि प्राइस को हम रेजिस्टेंस से शॉर्ट करेंगे, शॉर्ट करने के लिए हम बैठे हुए हैं। अब यहाँ से प्राइस मेरे जैसे ही मेरी रेंज के अंदर आकर के ट्रेड कर रहा है, हमने इसके अंदर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया। Three zero seven six point five zero ये हमारा लेवल है, हमें जो ट्रेड एग्जीक्यूट करना है इसके जस्ट नीचे करना है। तो यहाँ पर जो हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया है थ्री जीरो सेवन फोर का मेरा ट्रेड है। एंड यहाँ पर स्टॉप लॉस हम लेकर के चल रहे हैं अपने इस स्विंग के हमारे स्टॉप लॉसेस हैं। जो 945 की मेरी कैंडल है, हम जस्ट अपनी इस 945 की कैंडल के हाई के ऊपर हमने अपने स्टॉप लॉस लगा रखे हैं। सो एग्जैक्ट जो मेरे स्टॉप लॉस हैं, जो हाई है मेरा three zero eight four point seven zero, इसको एक बार ट्रेड बुक ओपन कर लेते हैं। एस्प्रेसो Log in log in and okay तो सबसे पहले यहाँ पर हम लोग अपनी ऑर्डर बुक ओपन करते हैं। सो टोटल देख सकते हैं हम 280 क्वांटिटीज़ का ऑर्डर हमारा लगा हुआ है फुली एग्जीक्यूटेड सेल साइड में 3074.25 पर। एंड स्टॉप लॉस जो हमारे हैं वो 3084.70 के स्टॉप लॉसेस हैं, 3084.70, ठीक है। एंड इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट चल रहा है तीन हज़ार छः सौ रुपये लगभग हम लोग प्रॉफिट के अंदर बने हुए हैं अभी। एंड मूवमेंट्स थोड़े से स्लो मूवमेंट है, उम्मीद है कि प्राइस के मूवमेंट्स अभी हमको मार्केट शो कर देंगे। आगे बढ़ते हैं। सो तीन हज़ार पाँच सौ रुपये के प्रॉफिट में लगभग हम बने हुए हैं। स्टॉप लॉस जो है हमारा यहाँ पर अपना सेट कर देते हैं। जो हमारी 945 की कैंडल है ना, उसका जस्ट हमारा जो हाई है 945 की कैंडल का हाई मेरा कितना है 3084.70 एंड स्टॉप लॉस भी जो हमारा लगा हुआ है यहाँ से 3084.70, यही मेरा स्टॉप लॉस है। एंड टारगेट्स जो हम इसके अंदर अपने ले करके चल रहे हैं, आज डाउन साइड के जो टारगेट्स हैं मेरे कल के सपोर्ट पॉइंट्स हैं, ये वाले हमारे टारगेट लेवल्स होंगे। सो थैंक यू, वेट करते हैं अपने टारगेट्स के लिए। प्राइस जब अपने इस लेवल पर आएगा, इसके अंदर के प्राइस एक्शन हमें देखना है, इसके अंदर के स्पार्कनेस हमें देखना है। लगता है कि हमें होल्ड करना चाहिए, प्राइसेस और भी अगर डाउन साइड की तरफ जाता है तो हम निकलेंगे, अदरवाइज हम यहीं पर अपने सारे के सारे टारगेट्स बुक कर लेंगे। कोई बड़ा मूवमेंट होता है तो इन्फॉर्म करते हैं। एंड करंट मार्केट मूवमेंट देख करके लग रहा है कि प्राइस धीरे धीरे ही सही बट डाउनफॉल इसके अंदर कॉन्टिन्यूसली हो रहे हैं हमारी एंट्रीज के बाद में। प्राइस हमारे स्टॉप लॉस तक तो छोड़िए, वो एंट्री पर भी दोबारा नहीं गया है। एंड मूवमेंट्स इस तरह के हैं लाइक कि अगर प्राइस धीरे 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 भी गिर रहा है तो मूवमेंट इसके अंदर बने हुए हैं। एंड उम्मीद यह है कि प्राइस ने अभी जस्ट अपनी 915 के नीचे क्लोजिंग की है, तो यहाँ से प्राइस के अंदर डाउनफॉल होता है और प्राइस अपने स्विंग्स को ब्रेक करने लगता है, तो नेक्स्ट टारगेट पॉइंट हमारे कुछ ये वाले हो सकते हैं। यहाँ से नीचे फिर 3019 हमारा जो एक्चुअल टारगेट है 3019 का है। एंड प्राइस कॉन्टिन्यूसली इसके अंदर प्रेशर बना हुआ है डाउन का, सो मूवमेंट की उम्मीद बनी हुई है एंड प्राइस हमारा डाउनफॉल कर रहा है। इस वक्त का जो प्रॉफिट है हमारा seven thousand six hundred and thirty rupees का प्रॉफिट में हम बने हुए हैं एंड अपने प्रॉफिट्स को और क्वांटिटीज़ को होल्ड कर रहे हैं 280 क्वांटिटीज़ के साथ में। प्राइजेस के अंदर बने रहना, स्टॉप लॉसेस को होल्ड करना, टारगेट्स को होल्ड करना, ये जितना भी साइकोलॉजिकल जितना भी मैटर है, जैसे क्लास वगैरह आप किसी क्लास अटेंड करो या हम भी जो क्लास वगैरह में जितनी भी चीज़ें हम डिस्कस करते हैं, एक्चुअली ये साइकोलॉजी का काफ़ी ब्रॉड सब्जेक्ट होता है। लेकिन अगर हम आपके लिए इसको दो शब्दों में अगर बोल दें कि what is psychology, trading में साइकोलॉजी को किस तरह से आप डेवलप कर सकते हो, क्या साइकोलॉजी, तो क्या होता है ये सब, सिंपल सी चीज़ है। एक बार एंट्री लगाओ, एक बार स्टॉप लॉस लगाओ, टारगेट लगाओ, भूल जाओ। आपको साइकोलॉजी पढ़नी ही नहीं पड़ेगी। जितना भी अब आप आगे पढ़ोगे ना, ये सिर्फ साइकोलॉजी का एक्सटेंशन होता है, साइकोलॉजी लेसन्स का एक्सटेंशन होता है, साइकोलॉजी टॉपिक का एक्सटेंशन होता है। नए नए शब्द, नई नई लाइंस जुड़ती चली जाएंगी।
अगर पहली स्टेज पर जो भी हमने आपसे बोला entries stop loss target fixed, या तो स्टॉप लॉस या टारगेट खत्म, पूरा साइकोलॉजी आपने पढ़ के खत्म कर दिया इन्हीं दो लाइंस के अंदर, कुछ नहीं करना है बस। हम ऐसा इसलिए बोल रहे हैं, अब मान लीजिए कि आपने स्टॉप लॉस लगा दिया, टारगेट लगा दिया, अब देखिए अब अब हमने आगे आप बात बढ़ाई ना, ये एक्सटेंशन है <laughs> इसको समझ रहे हैं, ये एक्सटेंशन है। अगर पहले ही दो लाइंस पर आप फिक्स हो गए तो आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है, कोई साइकोलॉजी का चैप्टर पढ़ने की जरूरत नहीं है। स्टॉप लॉस लगा दिया, टारगेट, उसके बाद में फिक्स। अब मान लीजिए कि हमने स्टॉप लॉस लगाया, प्राइस ऊपर जा रहा है, ऊपर जा रहा है, ऊपर जा रहा है, ऊपर जा रहा है, डर लग रहा है। अब जो डर है ना, कैसे अपने डर को हम होल्ड करें, क्वेश्चन आते हैं किस तरह से अपने डर को होल्ड करें। हम अपने प्रॉफिट्स कम बुक करते हैं और लॉसेज हम ज़्यादा बुक करते हैं, इसको कैसे होल्ड करें। ये जो कैसे, ये जो डर है ना, इन्हीं के आंसर्स के ऊपर ही जो लाइंस लिखे गए उनको साइकोलॉजी बोल दिया गया। प्रॉफिट की तरफ तो प्राइस जाता है, बट प्रॉफिट को हम ज़्यादा होल्ड नहीं कर पाते, थोड़ा सा प्रॉफिट हमको दिखता है, ज़्यादा प्रॉफिट हम कैसे अचीव करेंगे, इसके आगे के जो आंसर्स लिखे गए इन्हीं को साइकोलॉजी बोल दिया गया। साइकोलॉजी मैटर, ट्रेडिंग साइकोलॉजी, तरह तरह के एग्जाम्पल दिए गए। हमने आपसे बोला ना स्टॉप लॉस टारगेट फिक्स, कुछ नहीं करना है आगे, अब जाने दीजिए स्टॉप लॉस जा रहा है। शुरुआत से अगर वीडियो मेरे कॉन्टिन्यूस आप देख रहे हो, एक चीज़ हम बोलते हैं, अगर आपकी रिस्क कैपेसिटी 200 रुपीज़ की है तो 150 लो, अगर आपकी रिस्क कैपेसिटी 5000 रुपीज़ की है 4000 रुपीज़ लो, आपको डर नहीं लगेगा। लेकिन अगर आपकी रिस्क कैपेसिटी है 500 रुपए की और आपने रिस्क ले लिया है 1000 रुपीज़ का, 1500 रुपीज़ का, डर इतना ज़्यादा आपको लगेगा ना कि आप अपने प्रॉफिट्स को 5 मिनट भी होल्ड नहीं करवाओगे, तुरंत आप बाहर निकल जाओगे। जितना आपकी पॉकेट आपको अलाउ कर रही है, 20 पैसे अलाउ कर रही है, 15 पैसे का रिस्क लो, छोड़ दो। टेक्निकली थोड़ा सा समय दो मार्केट को, होल्ड करो, थोड़ा सा समय दो मार्केट में, थोड़ी सी प्रैक्टिस करो, पढ़ो, समझो, अपने ऊपर इन्वेस्ट करो। प्रॉफिट इस वक्त का seven thousand six thousand seven thousand six hundred seven hundred rupees का प्रॉफिट हमारा चल रहा है। प्राइस में कुछ मूवमेंट्स होती है तो इन्फॉर्म करते हैं आपको। वीडियो अगर अच्छा लगता है उसको लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स सर्कल में शेयर करने की कोशिश कीजिएगा, बिकॉज ये मेरा जेन्युइन एफर्ट है जो आपके ट्रेड्स को बेहतर बनाने के लिए मेरी तरफ से किया जा रहा है। देखते हैं क्या प्रॉफिट आज के मार्केट में हम बुक कर पाते हैं। जितना भी हमारा टारगेट है सारा का सारा टारगेट मेरा अचीव हो चुका है एंड स्टिल अभी भी हम पोजीशन के अंदर बने हुए हैं, हमने इसको एग्जिट नहीं किया है। एंड आइडल कंडीशन के अकॉर्डिंग हमें अब हमारी पोजीशंस को स्क्वायर ऑफ कर देना चाहिए, यहाँ से कट ऑफ कर देना चाहिए, बिकॉज ये जो कैंडल बन रही है हमारी 225 की कैंडल है, अभी भी कुछ समय मार्केट के पास है। फिलहाल जितने हमारे टारगेट्स हैं सब अचीव हो चुके हैं। इस वक्त का जो प्राइस चल रहा है 3021 का चल रहा है और हमारा जो प्राइस था 3019.30 का था। सो यहाँ से अब हम लोग एग्जिट मारेंगे। ओके, तो कॉपी करते हैं 3019.30 और इस वक्त का जो प्राइस चल रहा है यहाँ पर देखिए अपनी कुछ क्वांटिटीज 213 क्वांटिटीज अभी बची हुई हैं। ऑर्डर बुक देखिए ओपन करते हैं, 67 क्वांटिटीज हमारी बुक हो गई हैं।
ऑर्डर्स कंप्लीट, सारे ऑर्डर्स हमारे निकल गए। पोजीशन बुक, सारे ऑर्डर्स हमारे निकल चुके हैं। पंद्रह हज़ार चार सौ छियालीस रुपये का ओवरऑल प्रॉफिट हमने आज के दिन इसके अंदर बुक किया है। सो पोजीशंस देख लेते हैं। एंड प्राइस अब अपनी क्लोजिंग की तैयारी कर रहा है। हो सकता है चांसेस हैं कि प्राइस अगर अपने इन वाले स्विंग्स को नीचे की तरफ ब्रेक कर देता है तो और अच्छे मूवमेंट्स देखने को मिल सकते हैं हमको। बट ये वाली जो अपनी कैंडल थी, आप एग्जैक्ट जब इसकी लोकेशन का लो देखोगे, 255 की कैंडल का जो लो है मेरा 3019.30 है, और आज का जो एग्जिट पॉइंट है अपना, ऑर्डर पर जाओगे आप तो 3019.30। देखिए जो एग्जीक्यूशन हुआ है मेरा वो थोड़ा सा थोड़ा सा ऊपर नीचे का है, 3019.08 का हुआ है, उतना चलता है। थोड़ा सा बफरिंग कभी कभी स्लिपेज हम लोगों को देखनी पड़ जाती है मार्केट में। बट मॉर्निंग में देखिए जो हमने अपनी एंट्री ली थी 3074.25 पर एग्जीक्यूशन था, और ऑर्डर भी जो हमको मिले थे सारे 307574.25 पर, ये सेम है, यहाँ पर थोड़ी सी स्लिपेज मिली। आज का जो अपना प्रॉफिट है 15K के अराउंड प्रॉफिट है पंद्रह हज़ार चार सौ रुपये का। एक डिसेंट सा प्रॉफिट intraday के सेशन के अकॉर्डिंग हमने आज के दिन अचीव किया। मेरे लिए एक सेटिस्फाइंग प्रॉफिट है। आई होप कि आपने आज की वीडियो से ज़रूर कुछ ना कुछ सीखा होगा, कुछ नया आपको समझने को मिला होगा, एक नया पॉइंट ऑफ व्यू मिला होगा। शुरुआत में जैसा जो भी हमने डिस्कशन किया है उसको याद करिएगा। अगर वीडियो समझ में नहीं आया, कहीं पर आपको लगा कि नहीं हमने स्किप कर दिया है, तो थोड़ा सा और उसको रिवाइंड करके आप देख सकते हो, एक अच्छे लेसन का ये काम करेगा। Thank you, good bye and we will meet again.